आपका नौवल सोसाइटी और हिस्ट्री के इस सेकिंड लास्ट वीडियो में बहुत स्वागत है सीरियसली यह सीरीज मैंने बहुत जल्दी जल्दी बनाई और इसके बाद एस पर प्रॉमिस मैं प्रिंट वर्ल्ड भी शुरू कर दूँगा आप जुड़े रहें आपके जूनियर्स आपके फ्रेंट भी मुझे से जुड़ें मुझे अच्छा लगेगा दोस्तो इस कोर्स में हम कवर करेंगे कि जातपात का नीची जातों का और मुसल्मानों जैसी मैनौरिटेज का नौवल्स के साथ कैसे रिलेशन बना इंदू लेखा की स्टोरी क्या थी? तितश एक्टिर नदिर नाम में क्या होता है? वैकम मोहमद बशीर के नौवल कैसे थे? दोस्तो अब तक ये तो हमें मालुम होई गया है कि इंदू लेखा एक लव स्टोरी थी पर ये लव स्टोरी के अलावा एक ऐसे इशू एक ऐसे मुद्दे के बारे में भी थी जिस पर नौवल लिखे जाने के टाइम पर यानि उस टाइम पर काफी बैस बाजी काफी वाद विवाद चल रहा था ये मुद्दा था केरल में उची जात के हिंदूओं की शादी के रिवाजस का प्रैक्टिस का जो की नमूद्री ब्रामनों की नायरों के साथ होती थी नमूद्री उस टाइम कैरला के बड़े जमीदार थे और नायरों का एक बड़ा हिस्सा उनके लगानदार थे या किरायदार थे यानि नमूद्रियों की जमीन सिक्मी से लेकर जोता करते थे अब जब नायरों की नई पीडी पढ़ लिग गई और अपनी मेहनत से अपने दम पर अमीर बन गई तो वे लोग नमूद्री लड़कों की नायर लड़कियों के साथ होने वाली शादी पर एतराज करने लगे उनकी डिवांड थी कि जमीन और शादी ब्यापर भी नए कानून बने जिसमें उने भी नमूद्रियों के बराबर इक्वल हग मिले दोस्तों इन बहसों को ध्यान में रखते हुए हम इंदू लेखा की स्टोरी पर नजर डालते हैं और देखते हैं कि उस जमाने की सोसाइटीज के इशूज को कैसे इस नौवल ने उभारा सूरी नमूद्री एक बेफकुफ लैंडलॉड है जो इंदू लेखा से शादी करना चाता है पूरे नौवल में उसका मजाक बनता है इंदू लेखा उसे रिजेक्ट कर देती है और उसकी बजाए माधवन को चुदती है जो कि पड़ा लिखा हैंडसम नायर है दोनों उस जमाने के अलग चल, विपरीत चल मैरिज कर लेते हैं और मदरास शहर चले जाते हैं वहाँ जाकर माधवन सिविल सर्विस जाइन कर लेता है अब चुकि सूरी शादी करने के लिए मरा जा रहा था तो वो इंदू लेखा की ही किसी दूर की गरीब रिष्टेदार से मैरिज कर लेता है और ये सोचता समझता है कि उसने तो इंदू लेखा से शादी कर ली है दोस्तो उस जमाने के महान पेंटर राजा रवी वर्मा थे और ऐसा माना जाता है कि जिस तरह से चंदू मेनन जी ने अपनी कहानी में हिरोईन्स का रूप बया किया है वो शायद राजा रवी वर्मा की पेंटिंग से इंस्पायर थे अपनी कहानी में ओथर चंदू मेनन जी चाहते थे कि रीडर्स नए जमाने के हीरो हिरोईन की नई सोच वाली नई वैल्यूज को अपनाए और सूरी के इम्मोरल और फुलिश हरकतों को क्रिटिसाइज करें 1892 में नौर्दन कैरला की छोटी जात वाले राइटर पोथेरी कुजाम्बू ने अपना नौवल सरस्वती विजियम लिखा जिसमें उन्होंने जात पात के नाप पर होने वाले दमन को काफी क्रिटिसाइज किया ये कहानी है एक अच्छूत हीरो की जो अपने गाउं के जालिम ब्रामन जमिदार के जुल्मों से बचने के लिए अपना गाउं छोड़ कर भाग जाता है वो क्रिश्चन बन जाता है, कनवर्ट हो जाता है और फिर पढ़ाई करता है इसके बाद वो जजज बन कर लोकल अदालत में पोस्टर हो जाता है अब गाउं वाले उस ब्रामन जमिदार के खिलाफ इस दलित लड़के के मडर का केस कर देते हैं जब केस चलता है तो जब खतम होने का टाइम आता है तो जजज साब अपनी असलियत बता देते हैं और नमूदरी को अपने किये पर बड़ाई प्राश्चित होता है वो सुदर जाता है सरस्वती विजियम छोटी जात के लोगों की तरक्की के लिए पढ़ाई पर जोड़ देता है दोस्तो बंगाल में भी 1920s में नए तरह के नौवल लिखे जाने लगे थे जिसमें किसानों और छोटी जात वालों की जिन्दगी के मुद्दों को दिखाया गया 1914 में जब में अद्वैत मला बर्मन के 1956 में छपे एपिक नौवल तीतश एक्टी नदीर नाम में मला मच्वारों की जिन्दगी को दिखाया ये मला लोग तीतश नदी में मचली पकड़ कर अपनी जिन्दगी चलाते थे इस नौवल में मलाहों की तीन पीडियों की कहानी है कहानी है उन पीडियों में उन पर आई मुसीबतों की और कहानी है एक लड़के अनंत की जिसके माबाब शादी के बाद सुहागरात के इमपीजेटली बाद बिछड़ गए थे अनंत अपने मलाहों के समाज को छोड़ शहर में आकर पढ़ाई करता है यह नौवत बहुत ही डिटेल में मलाहों की कॉमनिटी लाइफ उनके होली, काली पूजा, बोट्रेस जैसे त्योहार, भटियाली गाने, उनके किसानों से व्यवार, रिष्टेदारी, दोस्ती, दु दिखाता है, धीरे-धीरे कॉमनिटी टूटने लगती है, क्योंकि इस समाज पर शहर से आने वाला परभाव पढ़ने लगता है, तो समाज के लोग आपस में लड़ने लगते हैं, इस समाज का नदी के साथ बहुत ही आत्मिक रिष्टा है, दोनों की जिदगियां एक साथ मिली हुई है, तो उन दोनों का end भी एक साथ ही आता है, जैसे जैसे नदी सुकती जाती है, मला समाज भी खतम होता जाता है, बर्मन से पहले भी बहुत authors ने नीची जात वालों की जिदगी और उनकी life में होने वाली परशानियों के बारे में लिखा था, पर तीतश ये भी अनोखा है, क्योंकि बर्मन खुद नीची जात के मला समाज से थे, दोस्तों धीरे धीरे नौवल्स की दुनिया में ऐसी भी minorities, communities को जगा मिलने लगी, जो अभी तक literary scene मर नहीं आये थे, 1908 में जन्मे, वाइकोम महुम्मद बशीर मल्यालम के बहुत मशूर author थे, जो starting में ही famous हुए novelists में एक थे, बशीर की कोई formal education नहीं हुई, बलकि उनके काम, किताबों से मिली knowledge की बजाए, उनके experience से मिली knowledge पर अधारित थे, अभी वो class 5th में ही थे, कि उन्होंने salt satyagraha में हिस्सा लेने के लिए घर छोड़ दिया था, दोस्तों मुझे उमीद है कि आपने मेरा salt satyagraha पर वीडियो जरूर देखा होगा, anyways, बाद में उन्होंने पूरा इंडिया घूमा, साओधी अरैबिया भी गए, शिप पर भी सूफी लोगों के साथ और सादू सन्यासियों के साथ भी रहे, और पहलवानी भी सीखी, जब उन्होंने लिखना शुरू किया, तो उन्हें अपनी दाल रोटी चलाने में बड़ी मुश्किल आई, उन्होंने अपनी ही किताबे salesman की तरह घर घर जाकर और दुकानों में भ और आना भी चाहिए, इस से उसे कभी अभिमान नहीं होता और वो अपनी जड़ों से जुड़ा रहता है, यह चीज अपने हमारे प्राइम मिनिस्टर मोधी साब के अपनी चाय के दिनों को याद करने में देखा होगा, शायद वे अपने उन दिनों को एक reference, एक guidance और एक इ बशीर के नॉवल्स मुसलिब घरबार को बड़ी ही detail में बया करते हैं, उरों ने बड़े ही नए theme पर कहानिया लिखी जैसे गरीबी, पागलपन और जेल की जिद्दगी, यह theme, यह topic उन दिनों मल्यालम में common नहीं थे, आम नहीं थे, दोस्तों अंग्रेज भारत और भारत यह खुद को कैसा देखना चाहते थे, अंगूरिया बिनिमय की कहानी में क्या था, नॉवल्स ने लोगों के मन में एक स्ट्रॉंग पास्ट की भावना कैसे जगाई, मुन्शी प्रेमचंची के नॉवल्स कैसे थे, और उनकी नॉवल रंग भूमी की कहानी क्या थी, जाने अपने लास्ट वीडियो मेंरी और डॉइनत की कंदर की है, और इस चैनल को सबसक्राइब कर अपना बनाया है, उन्हें मेरा दिल से शुक्रिया. बिलते हैं सिरे नेक्स्ट और स्टमची के लास्ट वीडियो क्या थी, तैक यू.